क locked chips यह lot chips और घटेंबनाना muscle हिया r JSON यह आप देख सकते हैं इस तरह से crunchy hi exchange बनने वाली आज अमारे तो कि उसके लिए में McMinnie है यहाँ पर आलू यह बड़े बड़े size के आलू यहाँ करें हूप सके तो नए और यूज़ करें ändern तो इसको तो हम अच्छे से धो के इसका चिलका निकाल लेंगे इस तरह से, इमीने चिलका निकाला हुआ हो है, अब एक पति दे में भरके पानी लेंगे। और इसमें हम ये फिटकरी 30 सेकंड तक अच्छे से घुमाएंगे पानी में, पानी इतना लेना है कि हमारे जुए आलू है वो अच्छे से डूप सके अंदर, तो फिटकरी इस तरह से घुमाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे आलू, इसको हम 10 मिनिट के लिए आलू को प अब ये आलू हम निकाल लेंगे, 10 मिनिट हो चुके हैं, एक साफ सुतरे कपड़े से हम आलू को अच्छे से पोंच लेंगे, आलू में थोड़ा सा भी पानी नहीं रहना चाहिए, तो ये इस तरह से सारे आलू पोंच लें, अब हम इसके चिप्स बनाएंगे, तो यहाँ पर मैंने ये आलू बनाने का स्लाइसर लिया है, इस से हम ऊपर से नीचे बस स्लाइस करते हुए, इसके चिप्स बनाएंगे, और ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, ये देखिए इस तरह से सारे आलू के हम चिप्स बनाएंगे, यह पूरे बन के बन चुके हैं अब यहाँ पर हम कड़ाई में तेल गरम करेंगे और इसमें एक एक करके पूरे स्लाइसेस डाल देंगे जितने की ये कड़ाई में आ सके उतने slices डाल दे शुरुवात में याद रहें जब हम slices डालते हो तब तेल हमारा अच्छा गरम होना चाहिए और तेज आंच में ये डालते जाए और फिर दीरी दीरे आंच को कम करते हुए हमारे जो chips है उसको fry करें जब ये आदे आल चिप्स पक जाए तब हम इसका मेडियम फ्लेम कर देंगे और जब थोड़ा सा हलका हलका दिखे हमारे chips तो पूरा फ्लेम कम कर देंगे ताकि ये जो chips है वो जलेंगे नहीं पूरा अंदर तक अच्छे से इसको fry होने देंगे ये आप देख सकते हैं इसके जो बुल्बुले है वो पूरे कम हो चुके है इसका मतलब हमारे जो slices है ये पूरे chips बन चुके हैं अच्छे से अब हम इसको निकाल लेंगे और इसी तरह से हमारे सारे chips बना के रेडी कर लेंगे ये हमारे सारे chips बन के रेडी हो चुके हैं इसमें मैं थोड़ा सा सेंधा नमक डालूँगी ताके chips का टेस्ट जो है वो और अच्छा आए इसमें आप अपनी पसंद से मिर्ची भी डाल सकते हैं तो ये हमारे chips बन के रेडी हो चुके हैं है ना बनाने में एक दिम आसान तो आज का वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं और सब्सक्राइब करें थैंक्यू